कि नमस्कार कैसे हैं आप लोग मैं पंडित नरेंद्र पाधिया लाइन हिंद्वस्तान के जोतिशिय कारिकरम में आप सब का बहुत-बहुत वागत करता हूं सबसे पहले हैं लोग साथ मई दोहजार चौबीस की ग्रह स्थिति देखते हैं मेश राशी में सूर्य, शुक्र और चंद्रमा, ब्रिशव राशी में गुरु, कन्या राशी में केट, शनी, कुम्भ राशी में, मंगल, बुद्ध और राहु, मीन राशी के वोचर में चल रहे हैं मेश राशी, मन बुझा बुझा सा रहेगा, उर्जा की कवी महसूस करेंगे, प्रेम संतान की इस्थिती अच्छी रहेगी, ब्यापार भी अच्छा रहेगा, लेकिन बहुत अच्छा नहीं फील करेंगा, लालवस्तु का पास रखना आपके लिए शुक्षव राशी, खर ब्यापार लगभग ठीक है, हरी वस्तु पास रखे, मेश राशी, आए में उतार चड़ाव बना रहेगा, लेकिन आए होगा, प्रेम संतान की इस्थिती अच्छी होगी, ब्यापार एक द्रश्टिकोंड से भी शुब समय रहेगा, कुछ खराब नहीं रहेगा, मन बुझ थोड़ा उतार चड़ाव बना रहेगा, एक निरस्ता सा आपको लगेगा, लाल बस्तु पास रखे, सिंग राश, यात्रा में कस्ट संभव है, कारियों में बिखने बाधा रहेगी, मान प्रतिष्ठा, ऐसा महसूस होगा कि थोड़ा सा घटा या कहीं अपमानित हुए, ब प्रेम संतान अच्छा है, ब्यापार भी अच्छा है, लाल बस्तु का दान करें, तुला रश, जीवन साथी के स्वास्त पे ध्यान दे, साथ भी बहुत अच्छा नहीं रहेगा, एक निरस्ता बनी रहेगी, नौकरी चाकरी के इस्तिती में भी निरस्ता रहेगी, बाकी प बुझा बुझा सा, प्रेम संतान अच्छा, व्यापार भी अच्छा, पीली बस तू पास रखे। लाल बस तुपास रखे मकराश भूमभानवान के खरदारी में थोड़ी सी अभी बिलंब है ग्रह कलह के संकेत है स्वास ठिक ठाप प्रेम संतान अच्छा ब्यापार अच्छा काली जी को प्रडाम करते रहे कुमराश नए ब्यापार के हमी शुरुवात ना करे थोड़ी एनर्जी की कमी रहेगी ब्यापारी के इनर्जी की कमी रहेगी प्रेम संतान मध्याँ ब्यापार मध्याँ हरी बस तुपास रखे मीन डाश जुवा सटल लाट्री में पैसे ना लगा अभी निवेश करने से बचे स्वास्त मध्याँ प्रेम संतान मध्याँ ब्यापार ठीक लाल बस तुपास रखे नौसकर